नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति। आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। हरियाणा सरकार की दिल्ली का पानी रोकने की चेतावनी, केजरीवाल को लिखी चिट्ठी, सतलुज यमुना नहर विवाद में कांग्रेस की राष्ट्रपति से हस्तक्षेप की मांग। जाट नेताओं की हरियाणा सरकार के साथ आज चंडीगढ़ में बैठक बैठक के बाद ही आंदोलन पर होगा फैसला। संवेदनशील इलाके में अर्धसैनिक बल तैनात। महबूबा मुफ्ती ने अमित शाह से की मुलाकात, जम्मू कश्मीर में सरकार गठन पर बातचीत, प्रधानमंत्री से मुलाकात के बाद हो सकता है फैसला। पश्चिम बंगाल में डीएम और चार एसपी समेत चौंतीस अधिकारी हटाए गए। पक्षपात की शिकायत के बाद चुनाव आयोग की कार्रवाई, बीजेपी के एक सौ चौरानवे उम्मीदवारों की सूची जारी। विजय माल्या केस में सीबीआई ने चार देशों से मांगी मदद, छह लाख बैंकिंग लेन देन की पड़ताल शुरू, पेशी के लिए माल्या ने अप्रैल तक का मांगा वक्त। सतलुज यमुना लिंक नहर को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। हरियाणा सरकार ने दिल्ली को पानी देने से इनकार कर दिया है। इस बाबत हरियाणा सरकार ने केजरीवाल को चिट्ठी लिखी है। इस बीच हरियाणा कांग्रेस ने इस मामले में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से मिलकर दखल देने की मांग की है।
गुरुवार को कांग्रेस के सांसदों और विधायकों का एक प्रतिनिधिमंडल राष्ट्रपति से मिलने पहुँचा। प्रतिनिधिमंडल ने कहा कि सतलुज यमुना लिंक नहर की जमीन वापसी से जुड़े पंजाब सरकार के विधेयक को राज्यपाल से मंजूरी नहीं मिलनी चाहिए। कांग्रेस ने राष्ट्रपति से हरियाणा और पंजाब की सरकारों को बर्खास्त करने की मांग की।
ऐसे समय में जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुनवाई चल रही हो, इस प्रकार से पंजाब की सरकार का रवैया जो रहा ये संविधान के अगेंस्ट है। इससे न जाने किस प्रकार की परिस्थितियाँ इस देश में दोनों प्रदेशों में पैदा हो जाएँ। इस संकट को टालने के लिए हमने राष्ट्रपति महोदय से निवेदन किया है कि पंजाब की अकाली भाजपा सरकार को तुरंत प्रभाव से डिसमिस करके वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए।
इस बीच हरियाणा के वित्त मंत्री अभिमन्यु ने दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को पत्र लिखकर मुनक नहर का पानी देने से मना कर दिया है। हरियाणा के वित्त मंत्री ने केजरीवाल पर जल वितरण की व्यवस्था नहीं मानने का आरोप लगाया है।
केजरीवाल जी ने जो वहाँ जाके कहा मैं एसवाईएल के खिलाफ हैं, तो ये जो है संघीय ढांचे पर क्वेश्चन मार्क करने की बात है। दिल्ली का भी पानी कहीं से आता है। इस प्रकार से तो कोई भी प्रदेश जो है दूसरे प्रदेश का पानी रोक देगा, कोई रास्ता रोक देगा।
दरअसल हाल ही में पंजाब की एक चुनावी रैली में अरविंद केजरीवाल ने एसवाईएल नहर के खिलाफ बयान दिया था। केजरीवाल ने कहा था कि पंजाब के पास इतना पानी नहीं है कि दूसरों को दिया जा सके। हरियाणा के नेताओं की नाराजगी इसी बयान को लेकर है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इससे पहले कल सतलुज यमुना लिंक नहर मामले में सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया है। पंजाब विधानसभा ने लिंक नहर के लिए अधिग्रहित जमीन वापस करने से जुड़ा बिल पास किया है, जिसके बाद दोनों राज्यों के बीच विवाद बढ़ गया है। इस बीच हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पंजाब के मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखकर तय जमीन पर यथास्थिति बनाए रखने की अपील की है।
पंजाब और हरियाणा के बीच सतलुज यमुना लिंक नहर विवाद के बीच सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई। कोर्ट ने इस मामले में यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया है और इस बारे में केंद्रीय गृह सचिव, पंजाब के मुख्य सचिव और डीजीपी को रिसीवर तैनात किया गया है।
तो Secretary Department of Homes Government of India और डीजीपी पंजाब और Chief Secretary State of Punjab, इन तीनों को ज्वाइंट रिसीवर नियुक्त किया। वो जाके मौके पे जो भी डिमोलिशन वर्क चल रहा है या उसको लेवलिंग का वर्क चल रहा है, हैवी अर्थ मूवर्स लगे हुए हैं, उन सबको वहाँ से हटा के स्टेटस को मेंटेन करेंगे।
विवाद की वजह पंजाब विधानसभा से पारित वो बिल है जिसमें सतलुज यमुना लिंक नहर के लिए किसानों से अधिग्रहित की गई 3,928 एकड़ जमीन वापस करने का प्रावधान है। बिल पारित होते ही किसानों ने नहर पर कब्जा कर उसे पाटने का काम शुरू कर दिया। इधर हरियाणा सरकार ने पंजाब की ओर से भेजे गए एक सौ इक्यानवे करोड़ पचहत्तर लाख रुपए के चेक को लौटा दिया है, जो एसवाईएल नहर के निर्माण के लिए हरियाणा ने दिए थे।
हमने अपना ऑब्जेक्शन भी इसमें दर्ज कराया था, अपनी आपत्ति दर्ज कराई थी। बादल साहब को भी मैंने अपनी नाराजगी व्यक्त की थी और हम लोगों ने इसका एक निंदा प्रस्ताव भी पारित किया था जो केजरीवाल ने बोला था और जो भी गलत काम हुए थे उसके ऊपर सब प्रयत्न हमने किए थे और जिसके कारण से सुप्रीम कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया, तो बहुत ही एक संतोष की बात है।
If you go by the Riparian Act, Punjab has no water to give. And Punjab is, at the rate we are producing wheat and rice for the nation, at the rate we are going, we will become desert. इसलिए ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈ।
पंजाब पुनर्गठन एक्ट 1966 के तहत 3.5 एमएएफ पानी हरियाणा को दिया जाना है। इस पानी को हरियाणा तक पहुंचाने के लिए सतलुज यमुना लिंक नहर पर काम शुरू हुआ। निर्माण के लिए कई बार राशि देने के बाद भी नहर नहीं बनी तो हरियाणा ने इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर दी। इसके बाद से यह मामला कानूनी दांवपेच में उलझ गया। रविंद्र सिंह श्योराण, Rajya Sabha TV.
जाट समुदाय के नेताओं और हरियाणा सरकार के बीच आज चंडीगढ़ में बैठक होगी। इसके बाद ही जाट नेता आगे आंदोलन करने पर कोई फैसला करेंगे। इससे पहले आंदोलन की चेतावनी के बाद संवेदनशील जिलों में अर्धसैनिक बलों को तैनात किया गया है। केंद्र सरकार ने 3000 अर्धसैनिक बल के जवानों को हरियाणा भेजा है।
हरियाणा के रोहतक में एक बार फिर पुलिस का पहरा है। जाट आंदोलन फिर शुरू करने की चेतावनी के बाद प्रशासन पूरी तरह सतर्क है। एहतियात के तौर पर रोहतक में कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। रोहतक के अलावा झज्जर और दूसरे संवेदनशील जिलों में अर्धसैनिक बलों को तैनात किया गया है। केंद्र ने 3000 अर्धसैनिक बल हरियाणा भेजे हैं, जिनमें से 300 अर्धसैनिक बल मुनक नहर की सुरक्षा में तैनात किए जाएँगे।
सभी जिला के उपायुक्त और एसपी को निर्देश दिए गए हैं कि वो सख्ताई से इनको डील करेंगे। तो रास्ता रोकना या और कोई हिंसात्मक कार्रवाई अगर कोई करता है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
अखिल भारतीय जाट महासभा ने आरक्षण से जुड़ा बिल गुरुवार तक पारित करने को कहा था। ऐसा नहीं होने पर आंदोलन की चेतावनी दी गई थी।
ये हमने ये कहा है कि इस सत्र के दौरान कभी भी पेश होगा, इसके भी कोई तिथि तय नहीं है, वो भी तैयार हो रहा है। उसमें जो भी लोग उसको तैयार करने वाले हैं उसकी जितनी भी बारीकियां हैं उसको समझ करके और संबंधित पक्षों से बातचीत करने के बाद उसको तैयार करेंगे।
उधर हिसार में जाट महासभा ने गुरुवार को बैठक में आंदोलन की रणनीति पर विचार किया। जाट समुदाय ने आरक्षण समेत सात मांगे रखी हैं।
जो सात मांग हमने उसमें दी थी, सातों मांगों को लेकर सरकार ने प्रमुख सचिव और डीजीपी की अध्यक्षता में एक कमेटी का एक मीटिंग का आयोजन किया है।
पिछड़ा वर्ग में आरक्षण की मांग को लेकर जाट समुदाय का आंदोलन फरवरी में हिंसक हो गया था। इसमें 30 लोगों की जान चली गई थी, जबकि कम से कम तीस हजार करोड़ से अधिक की संपत्ति को नुकसान पहुँचा था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Haryana सरकार ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेजी रिपोर्ट में सोनीपत के मुरथल में महिलाओं के साथ दुष्कर्म के आरोपों को खारिज किया है। हालाँकि इसमें कहा गया है कि कुछ महिलाओं का उत्पीड़न किया गया। पीटीआई के मुताबिक रिपोर्ट में स्पष्ट कहा गया है कि पिछले महीने के जाट आंदोलन के दौरान महिलाओं के यौन उत्पीड़न के आरोप गलत थे। हरियाणा सरकार ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि शिकायत दाखिल करने के लिए कोई चश्मदीद या पीड़ित सामने नहीं आए हैं। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच चुनाव आयोग ने बंगाल में चौंतीस अधिकारियों को हटा दिया है। इन सभी अधिकारियों को चुनाव प्रक्रिया से दूर रखने का निर्देश दिया गया है। इन अधिकारियों में एक जिलाधिकारी, चार पुलिस अधीक्षक शामिल हैं। इसके अलावा दो एसडीओपी, एक एसडीओ और 24 थाना प्रभारियों का तबादला कर दिया गया है। विपक्षी दलों ने चुनाव आयोग से इन अधिकारियों के खिलाफ पक्षपात की शिकायत की थी। बुधवार को चुनाव आयुक्त नसीम जैदी ने सभी जिलों के जिलाधिकारियों और पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक की थी। बैठक के ठीक एक दिन बाद रिपोर्ट की समीक्षा करते हुए आयोग ने फैसला किया है। वहीं बीजेपी ने कल पश्चिम बंगाल चुनाव के लिए एक सौ चौरानवे उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी। पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राहुल सिन्हा और अदाकारा रूपा गांगुली का नाम भी सूची में शामिल है। पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में इन उम्मीदवारों पर सहमति बनी। बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए। सूची का ऐलान करते हुए सीईसी सचिव जेपी नड्डा ने बताया कि युवा उम्मीदवारों को वरीयता दी गई है। इनमें 26 महिला उम्मीदवार भी शामिल हैं। इस सूची के साथ ही बीजेपी ने राज्य की दो सौ चौरानवे सदस्य विधानसभा में 246 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है।
राहुल सिन्हा कोलकाता के जोरासांको सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि रूपा गांगुली हावड़ा उत्तर सीट से अपनी किस्मत आजमाएँगी। हालाँकि कुछ लंबित मुद्दों के चलते केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में केरल के उम्मीदवारों पर सहमति नहीं बन सकी।
इनमें से 194 सीट्स डिक्लेयर कर रहे हैं और समाज के सभी वर्गों को इसमें प्रतिनिधित्व दिया गया है। It's a very well composed list representing all sections of the society. युवा, महिला, कुल मिलाकर के 26, 26 महिलाएँ, अधिकांश युवा हैं और समाज के सभी वर्गों का रिप्रेजेंटेशन इस लिस्ट में है।
जम्मू कश्मीर में सरकार गठन को लेकर जारी अटकलों के बीच बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने गुरुवार को पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती से मुलाकात की। महबूबा मुफ्ती संसद के बजट सत्र में हिस्सा लेने के लिए दिल्ली आई हुई थी। पीटीआई के मुताबिक करीब आधे घंटे तक चली इस बैठक में दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन को बहाल करने पर बात हुई है। जनवरी में तत्कालीन मुख्यमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद के निधन के बाद पीडीपी ने गठबंधन पर अपना रुख कड़ा कर लिया था। पीडीपी गठबंधन बहाली के लिए राज्य के विकास से जुड़ी ठोस योजनाओं की मांग कर रही है। इस बीच खबर है कि महबूबा मुफ्ती ने आज अपनी श्रीनगर वापसी को टाल दिया है। महबूबा आज या कल प्रधानमंत्री से मुलाकात कर सकती हैं। सात हजार करोड़ रुपए से ज्यादा के बैंक लोन बकाया के मामले में सीबीआई ने अपनी जाँच का दायरा बढ़ा दिया है। जाँच एजेंसी माल्या के करीब छह लाख बैंकिंग लेन देन की पड़ताल कर रही है। इनमें से साठ फीसदी से ज्यादा लेन देन बाहरी देशों को किए गए हैं। पीटीआई के मुताबिक सीबीआई को इस मामले में चार देशों को धन जाने की जानकारी मिली है। हालाँकि इन देशों का नाम नहीं बताया गया है। माल्या को लोन देने वाले सत्रह बैंकों के अधिकारी भी सीबीआई जाँच के दायरे में हैं। हालाँकि सीबीआई की पहल के बावजूद इन बैंकों में से किसी ने माल्या के खिलाफ धोखाधड़ी की शिकायत नहीं की है। इस बीच कर्ज में डूबे विजय माल्या की संपत्ति को बेचने निकले बैंकों को कल मायूस होना पड़ा। मुंबई में ऐसी ही एक संपत्ति का कोई खरीदार नहीं मिला। वहीं वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि माल्या से पाई पाई वसूली जाएगी।
विजय माल्या के किंगफिशर हाउस को कोई खरीदार नहीं मिला। इमारत की ई नीलामी की प्रक्रिया गुरुवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे शुरू हुई, लेकिन एक घंटे बाद भी खरीदारों ने इसमें रुचि नहीं दिखाई तो नीलामी रोकनी पड़ी। इसी इमारत में बंद पड़ी किंगफिशर एयरलाइंस का कार्यालय था। माल्या को कर्ज देने वाले सत्रह बैंकों के कंसोर्टियम ने इसकी कीमत डेढ़ सौ करोड़ रुपए रखी थी, लेकिन कानूनी दांवपेचों में फंसी इस संपत्ति को खरीदने से लोग बच रहे हैं। इस बीच 2 मार्च को ब्रिटेन चले गए विजय माल्या ने प्रवर्तन निदेशालय से पेशी के लिए अप्रैल तक का समय मांगा है। एजेंसी ने उन्हें शुक्रवार यानी 18 मार्च को हाजिर होने का समन भेजा है। आईडीबीआई बैंक ने किंगफिशर एयरलाइंस को करीब 900 करोड़ रुपए का कर्ज दिया था, लिहाजा निदेशालय माल्या से पूछताछ करना चाहता है। इसी मामले में किंगफिशर एयरलाइंस के पूर्व मुख्य वित्तीय अधिकारी ए रघुनाथन से गुरुवार को भी पूछताछ हुई। वहीं दिल्ली में इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि माल्या से पाई पाई वसूली जाएगी।
उन्होंने कहा कि सभी एजेंसियाँ और बैंक इस काम में लगे हुए हैं।
This has brought a huge bad name both to India's banking as also to India's private sector. And I think it's, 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 it's extremely uh, uh, dangerous for the future that if we are not able to remedy this.
Vijay Mallya से कर्ज की वसूली के लिए कई अदालतों में मामला चल रहा है। बैंकों का उन पर 9000 करोड़ रुपए से अधिक का बकाया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Congress ने दावा किया है कि उसके सहयोग के चलते ही संसद के बजट सत्र के पहले हिस्से में कई अहम विधेयक पारित हो सके हैं। कांग्रेस नेताओं ने संसद के भीतर पार्टी के रुख को लेकर भी अपना पक्ष रखा।
कांग्रेस ने बजट सत्र के पहले हिस्से की कामयाबी के लिए खुद की पीठ थपथपाई और दावा किया कि संसद के दोनों सदनों में कार्यवाही को सुचारू रूप से चलाने और कई विधेयकों को पारित करने का श्रेय कांग्रेस को जाता है।
दोनों सदनों में जो रिकॉर्ड काम हुआ उसके लिए अगर गवर्नमेंट शायद एक सदन में क्रेडिट लेने की कोशिश करेगी कि उसमें उनका बहुमत है, लेकिन दूसरे सदन में राज्यसभा में शायद कांग्रेस को बीजेपी से ज्यादा क्रेडिट लेना होगा क्योंकि उनके बगैर एक भी बिल पास नहीं हो सकता था।
कांग्रेस का कहना है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव और आधार विधेयक में संशोधन पारित करने के पीछे मकसद सरकार की राज्यसभा को दरकिनार करने की कोशिश को नाकाम करना था।
दो अमेंडमेंट्स जो हमने राष्ट्रपति के अभिभाषण में जो लाई और आज आधार बिल में आ, बिल अमेंडमेंट लाई, इससे ये सिद्ध कर दिया हमने एक तरीके से कि गवर्नमेंट को राज्यसभा को लाइटली नहीं लेना चाहिए।
पार्टी ने राहुल गांधी की ओर से लोकसभा में उठाए गए मुद्दों का भी जिक्र किया और साथ ही राहुल गांधी के दोहरी नागरिकता विवाद को एथिक्स कमेटी को भेजने की आलोचना भी की।
They have blindly referred the case of citizenship of Rahul Gandhi to the Ethics Committee without any sense of judgment, without even making out a case.
Congress ने केंद्र सरकार की विदेश नीति और राफेल लड़ाकू विमान सौदे को लेकर भी खिंचाई की। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ में दो आतंकी मारे गए हैं। मामला हंदवाड़ा के भट्ट मोहल्ला का है, जहाँ पुलिस और सुरक्षा बलों के बीच आज सुबह गोलीबारी हुई। सुरक्षा बलों ने दो आतंकवादियों को मार गिराया। सुरक्षा बलों ने इलाके को फिलहाल घेर रखा है और सर्च ऑपरेशन जारी है। सूत्रों के मुताबिक मारे गए आतंकवादी लश्कर तैयबा से संबंधित हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सूफी संतों की शिक्षा के ज़रिए दुनिया से आतंकवाद का खात्मा किया जा सकता है। गुरुवार को दिल्ली में चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सूफी फोरम का उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि अल्लाह के निन्यानवे नामों में से कोई भी हिंसा नहीं सिखाता।
हिंदुस्तान की तकरीबन डेढ़ सौ खानकाहों के प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, जब चारों तरफ हिंसा का अंधेरा फैलता है तो सूफी समुदाय नूर बनकर इस अंधेरे को दूर करता है। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने दोहराया कि आतंकवाद और धर्म को एक चश्मे से देखना सही नहीं है।
Terrorism divides and destroys us. Indeed, when terrorism and extremism have become the most destructive force of our times, the message of Sufism has global relevance.
सम्मेलन में शिरकत करने आए उलेमा मशाइख बोर्ड के अध्यक्ष सैयद मोहम्मद अशरफ ने सूफी शिक्षा को पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाए जाने की मांग की।
अमन, मोहब्बत, उख़ुव्वत और multiplicity in diversity and tolerance, acceptance and unconditional love के पैगाम को हमें आम करना है और वर्ल्ड सूफ़ी फोरम इसी मकसद को लेकर हो रहा है।
इस सम्मेलन में दुनिया के 20 देशों से करीब 200 प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं। इनमें इराक, मिस्र और पाकिस्तान के सूफी शामिल हैं। इस मौके पर सभी प्रतिनिधियों ने दुनिया में शांति कायम करने के लिए प्रयास तेज करने की अपील की। मोहम्मद फातेह टीपू, Rajya Sabha TV.
दिल्ली के इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर में गुरुवार को एक रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर उन इक्यावन पत्रकारों और फिल्मकारों को सम्मानित किया गया, जो लिंग संवेदनशीलता के विषय पर बेहतरीन काम कर रहे हैं।
दिल्ली में आयोजित एक रंगारंग कार्यक्रम में उन मीडिया कर्मियों और साहित्यकारों को लाडली मीडिया और एडवर्टाइजिंग अवार्ड से नवाजा गया, जिन्होंने कैमरा या कलम के जरिए लिंग भेद के मसले को प्रमुखता से उठाया है। इस मौके पर राज्यसभा टेलीविज़न के सीईओ ने कहा कि महिलाओं को राजनीति समेत तमाम क्षेत्रों में बराबर की हिस्सेदारी मिलनी चाहिए।
Equality does not mean that you set certain benchmarks, you have a standardized framework, and all male, female, children, people from different ideologies conform to a regular set of benchmarks or a framework. It actually means option to dream and exercise freedom.
Freedom of choice.
कार्यक्रम में असमी साहित्यकार निरुपमा बारगोहाई को लाडली लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। कार्यक्रम में हिस्सा ले रहे सभी वक्ताओं ने कहा कि मीडिया में महिलाओं के मुद्दों को प्रमुखता से जगह मिलनी चाहिए।
Media and Advertising Award for Gender Sensitivity.
ये पॉपुलेशन फर्स्ट की एक कैंपेन है जो जेंडर सेंसिटिविटी मीडिया में बढ़ाने की काम करता है। तो हम इस दौरान बहुत सारे एक्टिविटीज़ करते हैं, उसमें एक एक्टिविटी है मीडिया अवार्ड्स।
हमारे ईस्टर्न और नॉर्थन दोनों जगह से लोग आए हैं और सबके बीच में एक बात आ रही है कि मैं भी एक काम कर रही हूँ, तो अच्छा लगता है, बहुत ही इंस्पिरेशन वर्क है।
लाडली पुरस्कार एक गैर सरकारी संस्था की तरफ से दिए जाते हैं। इन पुरस्कारों के लिए इस साल 1200 लोगों को नामित किया गया था।
Please come on stage. In appreciation of her candid views on freedom of choice.
अवार्ड जूरी में संपादक, लेखक और शिक्षाविद शामिल थे।
Award 1996 and the Assam Valley Award in 2000.
Navvikram Singh, Rajya Sabha TV.
Pathankot में आतंकी हमले की जाँच के लिए पाकिस्तान का विशेष जाँच दल 27 मार्च को दिल्ली आएगा। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और पाकिस्तान के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज के बीच नेपाल में हुई मुलाकात में यह तय हुआ है। इस मौके पर सरताज अजीज ने नवंबर में इस्लामाबाद में होने वाले सार्क शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बुलाने का न्यौता भी सौंपा।
सार्क देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक के बाद विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और पाकिस्तान के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज के बीच अलग से मुलाकात हुई। इस दौरान पठानकोट आतंकी हमले का मुद्दा उठा। मुलाकात के बाद सुषमा स्वराज ने बताया कि पठानकोट मामले की जाँच के लिए पाकिस्तान की एसआईटी टीम 27 मार्च को दिल्ली पहुंचेगी।
पठानकोट की बात भी हमारी हुई और मुझे खुशी है कि जो इतने दिनों से आप प्रतीक्षा कर रहे थे जेआईटी कब आएगी, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की कोई तारीख तय हुई या नहीं हुई, तो वो तारीखें भी तय हो गई हैं। सत्ताईस तारीख की रात को जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम भारत पहुंचेगी और 28 तारीख से अपना काम शुरू करेगी।
सरताज अजीज ने कहा कि पठानकोट मामले के अलावा दोनों देशों के बीच अन्य सभी मामलों पर भी विस्तार से बात हुई।
अब अगला जो मौका है वो इस साल, इस महीने के आखिर में 31 मार्च को प्राइम मिनिस्टर साहब भी वाशिंगटन जा रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी, प्राइम मिनिस्टर मोदी भी जा रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी वहाँ जा रहे हैं, तो उम्मीद तो है कि दोनों की मुलाकात होगी।
हालाँकि दोनों देशों के बीच इस मसले पर फिलहाल राय नहीं बन पाई कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कब होगी। पठानकोट हमले के बाद ये वार्ता औपचारिक रूप से लंबित है। भारत साफ कर चुका है कि इसके लिए पाकिस्तान की ओर से पठानकोट हमले में शामिल आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई जरूरी है। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
भारत ने सार्क सदस्य देशों के बीच यातायात को बढ़ाने की अपील की है। सार्क विदेश मंत्रियों की बैठक में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने सुझाव दिया कि सदस्य देशों के बीच विकास कार्यों के लिए नेटवर्क बनाना चाहिए। इससे मानव संसाधन के अनुभवों का फायदा सबको मिलेगा। नेपाल के पोखरा में हुए विदेश मंत्री स्तर की बैठक में भारत ने मुक्त व्यापार संधि को मजबूत बनाने की अपील की।
नेपाल के पोखरा शहर में गुरुवार को सार्क विदेश मंत्रियों के सम्मेलन का उद्घाटन नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ओली ने सार्क के सदस्य देशों की आर्थिक ताकत का लाभ उठाने की अपील की। वहीं विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने आर्थिक सहयोग को बढ़ाने के लिए खासकर जमीन के माध्यम से जुड़ाव करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा,
संपर्क हमारे विकास के केंद्र में है। इसी से तय होगा कि हम संपन्नता और रोजगार के मामले में कितना आगे बढ़ पाते हैं। यातायात से जुड़ने के लिए रेल और मोटर परिवहन समझौते को पूरा करना आवश्यक है।
South Asia is emerging as the potential global economic powerhouse. It is imperative that we build on this economic progress and its associated positive synergies and complementarities to promote enhanced cooperation in line with the objectives of the SAARC.
दक्षेस के विदेश मंत्रियों की बैठक में सार्क पर्यावरण और आपदा प्रबंधन केंद्र बनाने की बात तय हुई। हालाँकि भारत और पाकिस्तान दोनों ने इसका मुख्यालय अपने यहाँ बनाने की पेशकश की। सार्क देशों के बीच जमीन के स्तर पर जुड़ाव में आमतौर पर पाकिस्तान बाधा बनता है, जिसकी वजह से अभी तक भारत और अफगानिस्तान के बीच सड़क मार्ग से आवाजाही नहीं शुरू हो पाई है। सार्क शिखर सम्मेलन 9 से 10 नवंबर को इस्लामाबाद में होना है। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
आसियान का सबसे विकसित देश थाईलैंड भारत के साथ रक्षा सहयोग बढ़ाना चाहता है। थाईलैंड के उप प्रधानमंत्री प्रवीत वोंगसुवन ने कल दिल्ली में उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी से मुलाकात के बाद यह ऐलान किया। दोनों नेताओं के बीच प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता में रक्षा के अलावा आपसी संबंधों पर चर्चा हुई। दोनों देश आर्थिक और सांस्कृतिक सहयोग बढ़ाने पर भी राजी हुए। थाईलैंड के उप प्रधानमंत्री आज रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से मुलाकात करेंगे। देश से बाहर जाने पर लगे प्रतिबंध हटने के बाद पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ गुरुवार को दुबई चले गए हैं। बुधवार को उच्चतम न्यायालय ने मुशर्रफ को इलाज के लिए विदेश जाने की अनुमति दी थी। मुशर्रफ के प्रवक्ता मोहम्मद अमजद के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद सरकार ने मुशर्रफ पर से विदेश यात्रा पर लगा प्रतिबंध हटा दिया है। 2013 में पाकिस्तान लौटने के बाद मुशर्रफ पर कई मुकदमे दर्ज हुए। इन्हीं मुकदमों की वजह से उनके देश छोड़कर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। उत्तर कोरिया ने समुद्र में मध्यम रेंज की दो बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। दक्षिण कोरियाई और अमेरिकी अधिकारियों ने यह दावा किया है। दावे के मुताबिक मिसाइल उत्तर कोरिया के पूर्वी तट से छोड़ी गई। मिसाइल ने 800 किलोमीटर उड़ान भरी और उसके बाद समुद्र में गिर पड़ी। दूसरी मिसाइल मध्यम दूरी की रोडोंग मिसाइल थी, जिसे सड़क पर चलने वाली किसी गाड़ी से छोड़ा गया। रोडोंग की मारक क्षमता 1300 किलोमीटर की है और इसकी जद में दक्षिण कोरिया और जापान के कुछ हिस्से आ सकते हैं। उत्तर कोरिया ने अमेरिका और दक्षिण कोरिया के इन दावों पर फिलहाल कोई टिप्पणी नहीं की है। अमेरिका ने उत्तर कोरिया से इलाके में तनाव बढ़ाने वाली किसी कार्रवाई से बचने की अपील की है।
मशहूर अभिनेता शशि कपूर का आज जन्मदिन है। 1938 में आज ही के दिन कोलकाता में जन्मे शशि कपूर ने 100 से ज्यादा फिल्मों में बेहतरीन अभिनय किया। फिल्मों में उनके योगदान के लिए उन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है।
वादा करो नहीं छोड़ोगे तुम मेरा साथ, जहाँ तुम हो वहाँ मैं भी।
अभिनय तो शशि कपूर के खून में था। शुरुआत हुई एक बाल कलाकार के रूप में। पिता पृथ्वीराज कपूर के नक्शे कदम पर चलते हुए वो थिएटर में काफी सक्रिय रहे।
तोता मैना की कहानी तो पुरानी पुरानी
शादी के बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा और एक से बढ़कर एक फिल्में दी।
तो पुरानी पुरानी हो गई। कह दूँ तुम्हें या चुप रहूँ, दिल में मेरे आज क्या है, जो बोलो तो
फिल्म दीवार में उनका संवाद मेरे पास माँ है आज भी सभी की जुबान पर है।
आज मेरे पास बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, बंगला है, गाड़ी है, क्या है तुम्हारे पास?
उन्होंने हॉलीवुड की फिल्मों में भी काम किया। मर्चेंट आइवरी की फिल्म द हाउस होल्ड में उन्होंने एक मध्यम वर्गीय युवक की भूमिका अदा की, तो हीट एंड डस्ट में उनका राजसी अंदाज दिखा।
बन गए जो रात आई तो सितारे बन गए।
1978 में शशि कपूर ने प्रोडक्शन हाउस खोला, जिसके बैनर तले उन्होंने जुनून, विजेता, 36 चौरंगी लेन और उत्सव जैसी सार्थक फिल्मों का निर्माण किया।
परदेसियों से न अखियां मिला,
ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
परदेसियों से न अखियां।
और आखिर में हेडलाइंस पर एक नजर। हरियाणा सरकार की दिल्ली का पानी रोकने की चेतावनी, केजरीवाल को लिखी चिट्ठी, सतलुज यमुना नहर विवाद में कांग्रेस की राष्ट्रपति से हस्तक्षेप की मांग। जाट नेताओं की हरियाणा सरकार के साथ आज चंडीगढ़ में बैठक, बैठक के बाद ही आंदोलन पर होगा फैसला। संवेदनशील इलाकों में अर्धसैनिक बल तैनात। महबूबा मुफ्ती ने अमित शाह से की मुलाकात, जम्मू कश्मीर में सरकार गठन पर बातचीत, प्रधानमंत्री से मुलाकात के बाद हो सकता है फैसला। पश्चिम बंगाल में डीएम और चार एसपी समेत चौंतीस अधिकारी हटाए गए, पक्षपात की शिकायत के बाद चुनाव आयोग की कार्रवाई, बीजेपी के एक सौ चौरानवे उम्मीदवारों की सूची जारी। और विजय माल्या केस में सीबीआई ने चार देशों से मांगी मदद, छह लाख बैंकिंग लेन देन की पड़ताल शुरू, पेशी के लिए माल्या ने अप्रैल तक का मांगा वक्त।
और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे देखिए खास कार्यक्रम गुफ्तगू। नमस्कार।